वेल, इस एनिमे में हमें हमारे मेन कैरेक्टर के बारे में बताया जाता है। उसका नाम लक्ट है और वो एक एसोसिएशन है। उसकी खास बात ये है कि उसकी काफी बड़ी नाक है और उससे सूंघ कर वो अपने ओपोनेंट की चालों को सूंघ कर पहचान लेता है। अपने लास्ट मिशन के बाद उसी के ऑर्गेनाइज के लोग उसे धोखे से मार देता है, जिसके बाद वो एक दूसरी दुनिया में रीइंकार्नेट होता है और अपनी नई जिंदगी को शुरू करता है। वेल, वो उस लाइफ में सुंदर था और उसके पास दो बीवियां भी थी और इस एनिमे में हम उसी के एडवेंचर के बारे में देखने वाले हैं। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लक को देखते हैं जो कि अपने एक मिशन में होता है। उसे आज सबसे पावरफुल माफियाज को मारना था और ये दिन आज उनके लिए काफी ज्यादा बड़ा था क्योंकि आज माफियाज की मीटिंग होने वाली थी। हम लक को देखते हैं उसके एक नए पार्टनर के साथ। उसने हाल ही में ही एसोसिएशन की कंपनी को ज्वाइन करा है। वो लड़की उसे माफियाज की लोकेशन बता रही होती है और लक उस जगह में एक एक कर कर उन सारे लोगों को भुनने लगता है, जिसे देखकर उस जगह में भगदड़ मच जाती है। वहाँ पर सबके सब लोग माफियाज को बचाने के लिए आगे आने लगते हैं, लेकिन वो सब मारे जाते हैं। उन लोगों को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये फायरिंग हो कहाँ से रही है, क्योंकि असल में लक तो काफी दूर से स्नाइपर यूज कर रहा था। नीचे वो माफिया को छुपाने की कोशिश भी करते हैं, लेकिन वो चीज फेल हो जाती है जब लक उस माफिया को भी शूट करके मार देता है। इसके बाद वो अपने पार्टनर से कहता है कि चलो हमारा मिशन पूरा हो गया। उसकी बातों से वो लड़की बिल्कुल भी खुश नहीं थी क्योंकि अभी भी वहाँ पर कुछ माफियाज बचे हुए थे और लक ने सिर्फ गिने चुने लोगों को ही मारा है जिसे मारने का ऑर्डर दिया गया था, लेकिन बाकी माफियाज भी तो है जिन्होंने कितने बड़े बड़े क्राइम्स करे हुए हैं। वो लक के इस डिसीजन से बिल्कुल भी खुश नहीं होती है क्योंकि उसने ऑर्गेनाइजेशन इसलिए ज्वाइन करी थी कि वो इस दुनिया के सारे बुरे लोगों को खत्म कर पाए, लेकिन लक उससे कहता है कि वो कोई हीरो नहीं है जिसे दुनिया को बचाने की चिंता हो, मुझे बस वही काम करना होता है जो मुझे ऑर्डर मिलता है, तुम्हें यहाँ रुकना है तो तुम रुक सकते हो। इसके बाद वो अपनी गाड़ी तैयार कर कर उसे इस जगह से जल्द से जल्द निकलने के लिए कहता है, नहीं तो वो दोनों की दोनों ही बड़ी मुसीबत में फंसने वाले हैं। अब इसके बाद वो लड़की कार में बैठ जाती है। लक गाड़ी चला रहा होता है, लेकिन उसे महसूस होता है कि कोई तो उनका पीछा कर रहा है और जब वो पीछे मुड़ के देखता है तो असल में वो एक ड्रोन होता है। लक इसके बारे में अपने पार्टनर को बताता है और उस गाड़ी के डायरेक्शन को चेंज कर देता है क्योंकि अब वो लोग बेस की तरफ नहीं जा रहे थे, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो उन लोगों को उस ड्रोन की हेल्प से उनकी बेस की लोकेशन मालूम पड़ जाएगी। डायरेक्शन मोड़ देने के बाद भी वो ड्रोन लगभग उन्हीं का ही पीछा कर रहा था। लक को महसूस होने लगता है कि वो वाकई में मुसीबत में पड़ चुके हैं। इसके बाद वो अपने पार्टनर को कहता है कि जल्दी से गन तैयार करो और रबड़ की हेल्प से वो उसे पीछे वाले शीशे में अटका देते हैं और खुद दोनों के दोनों कार से कूद जाते हैं। फाइनली वो गाड़ियां भी आ जाती है जो कि उस ड्रोन की मदद से उनकी लोकेशन को ट्रैक कर लेती है। उस कार को आगे खुद से भागता हुआ देखकर और उसके पीछे गन से शूट भी हो रहा था, तो उन लोगों को यही लग रहा था कि वो दोनों के दोनों कार के अंदर मौजूद है। वो फायरिंग करके उस कार को अच्छे से तोड़ देते हैं और लास्ट में मिसाइल डालकर उस ग्लास को ब्लास्ट कर देते हैं। उन फोर्ट्स को ये लगता है कि शायद वो बंदे मारे जा चुके हैं जो कार के अंदर थे, इसलिए वो उस जगह से चले जाते हैं। बल्कि असल में दूसरी तरफ़ वो दोनों के दोनों ही उसी इंसिडेंट के काफ़ी दूर में एक चट्टान के पीछे छुपे हुए थे। वो लड़की अपने स्कोप से देखकर लक को बताती है कि मुझे लगता है अब मामला शांत हो चुका है, हमें जल्द से जल्द बेस की तरफ़ निकलना चाहिए, लेकिन लक्ट उसे मना कर देता है। ये कहते हुए कि वो ड्रोन अभी भी आसमान में घूम रहा है, अगर हम लोग बाहर निकले तो वो ड्रोन हमें बड़ी आसानी से पहचान लेगा, क्योंकि ये रात का समय है और रात के टाइम पर वो बॉडी की हीट को डिटेक्ट कर सकता है, इसलिए सही टाइमिंग सुबह रहेगी। हमें आज रात कुछ भी करके यहीं गुजारनी होगी। काफ़ी देर तक एक ही जगह में बैठे रहने के बाद लक नोटिस करता है कि वो लड़की इंजर्ड है, इसलिए वो उसके पैर पर मरहम पट्टी कर देता है। अब रात कुछ ज़्यादा ही गहरी हो चुकी थी, दोनों के दोनों ही काफ़ी ज़्यादा थक चुके थे, इसलिए वो साइड में ही सो जाते हैं। सोने से पहले वो लड़की उस जगह में उससे सवाल पूछने लगते हैं कि तुम्हें कितने साल हो गए इस कंपनी में सर्व करते हुए एसोसिएशन की जॉब को, तुमने तो कितने ज़्यादा एडवेंचर्स करे होंगे, है ना? मुझे भी एडवेंचर्स करना है और पूरी दुनिया को बचाना है, इसलिए मैंने इस जॉब को एक्सेप्ट करा, इसके लिए मैंने बहुत मेहनत करी है। लक उससे कहता है कि वाकई में तुम बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ लड़की हो, पता नहीं तुम्हें ये जॉब क्यों पसंद आई, लेकिन मेरे हिसाब से तो मैं बहुत ज़्यादा थक चुका हूँ। मैं चाहता हूँ कि अब मैं रिटायरमेंट ले लूँ क्योंकि मेरी एज भी बढ़ते जा रही है, क्योंकि वो कब से इस कंपनी में सर्व कर रहा है। जब मैं तुम्हारी उम्र का था तब मैं ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन चुका था। और इसके बाद वो उसी लड़की की गन को उसी के सर पर पॉइंट आउट कर देता है और उससे कहता है कि देखो, क्या तुम्हें वाकई में लगता है कि तुम एक एसोसिएशन बनने के लायक हो? तुम्हारे ओपोनेंट ने तुम्हारी जेब से तुम्हारी गन निकालकर तुम्हारे सर पर पॉइंट आउट करा और तुम कुछ भी नहीं कर पा रही हो। शायद तुम एक बात भूल रही हो, एसोसिएशंस के जिंदगी में कोई भी अपना नहीं होता और कोई भी दोस्त नहीं होता। तुम्हें इजीली किसी के ऊपर भी यकीन नहीं करना चाहिए और यही तुम्हारी सबसे बड़ी गलती है। यहाँ वो उस पिस्तौल को लोड करने लगता है, जिस चीज से वो लड़की काफी ज्यादा हैरान होती है और हिल भी नहीं पाती। उसे देखकर लक थोड़ी देर बाद रुक जाता है और उसकी गन को उसी के हाथों में पकड़ा कर सोने जाने लगता है, ये कहते हुए कि अभी भी बहुत कुछ है जो तुम्हें सीखना है अपनी जिंदगी में एक एसोसिएशन बनने के लिए। यहाँ पर वो लड़की उससे कहती कि मैं कैसे यकीन कर लूँ कि अभी भी तुम मेरे साथ ही हो, और यहाँ पर वो उस गन को उसकी तरफ पॉइंट आउट कर देती है। लेकिन इस बात से लक को घंटा भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसे ऑलरेडी मालूम था कि वो इस गन को शूट नहीं कर पाएगी, क्योंकि उसने ऑलरेडी उसके सारे बुलेट्स को निकाल चुका था। ये कहते हुए कि वो इस रेस का पुराना घोड़ा है। अब हम देखते हैं कि अगले दिन वो दोनों के दोनों ही अपने बेस में पहुंच जाते हैं और अपने सीनियर्स को अपने मिशन के बारे में बताते हैं। वेल, उसके सीनियर्स उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं। उनके हेडक्वार्टर्स के बंदे उनसे पूछते हैं कि क्या वाकई में लक के साथ जिस लड़की को मिशन के लिए भेजा गया था वो अभी तक जिंदा है? तो लक बताता है कि हाँ, उसकी किस्मत अच्छी थी। अब इसके बाद उन दोनों को दूसरा मिशन दिया जाता है, यानी कि उन्हें वापस से बैक जापान में जाना होगा अपने हेडक्वार्टर्स में। और इस कंट्री से निकलने के लिए उन दोनों के लिए पासपोर्ट टिकट भिजवा चुकी है जो कि उनके डेस्क के नीचे है। अब उसी रात हम लक और उस लड़की को देखते हैं जो कि एरोप्लेन में बैठकर जापान जाते हुए प्लेन में बैठ जाते हैं। कुछ देर बाद जब उनका प्लेन हवा में ही होता है, यहाँ पर लक एक लंबी सांस लेता है और सोचता है कि अब वो आगे क्या करने वाला अपने फ्यूचर में। मैं चाहता हूँ कि मैं एक नॉर्मल लाइफ जीऊँ। मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ एक अस्टेशन की जिंदगी जीते जीते। तभी उसी वक्त उस प्लेन में भगदड़ मच जाता है, क्योंकि प्लेन अपनी लोकेशन से हटकर दूसरी तरफ जाने लगा था। सब लोगों को यही लग रहा होता है कि उनका प्लेन हाईजैक हो चुका है। वो लड़की उसके पास आती है और कहती है कि ये सब कुछ क्या है, क्या वाकई में हाईजैक हो चुका है? लेकिन हमें तो यहाँ पे किसी भी तरीके के टेररिस्ट नहीं दिख रहे। लक कहता है कि मुझे लगता है इसके पीछे कोई बड़ी चाल है और मुझे पूरा यकीन है कि ये सब कुछ हमारी कंपनी के लोग कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि हमें मार कर वो सारे सबूत मिटा दे। उसकी ऐसी बात को सुनकर वो लड़की उस जगह में रोने लगती है, क्योंकि अभी तो उसकी एज बहुत ज्यादा कम है, अभी तक तो उसने कुछ देखा ही नहीं अपनी जिंदगी में। दूसरी तरफ वो लक तो उसकी बकवास ना सुनकर आगे की तरफ बढ़ने लगता है जहाँ पायलट्स होते हैं। बट वहाँ पहुँचने के बाद उस जगह का दरवाजा लॉक था, बट वो धक्का मारकर उस लॉक दरवाजे को तोड़ देता है, जहाँ वो देखता है कि दोनों के दोनों पायलट्स ऑलरेडी मारे जा चुके हैं। वो प्लेन को कंट्रोल करने की कोशिश करता है, लेकिन तब तक बहुत ज्यादा देरी हो चुकी थी। और इतना ही नहीं बल्कि उनके प्लेन के पीछे एक तरह का फाइटर जेट भी था जो कि उन्हीं की तरफ एक मिसाइल शूट कर देता है। अब अगले सीन में लक जब अपनी आंख को खोलता है तो वो अपने आप को एक अलग ही जगह में पाता है। तभी उसकी आंखें एक लड़की के ऊपर जाती है जो कि वाकई में बहुत ज्यादा खूबसूरत थी, मानो कि वो कोई गॉडेस हो। अब इसके बाद वो लड़की उस जगह में लक के ऊपर हंसने लगती है, ये कहते हुए कि इतने लोगों को मारने वाले को खुद ही उसी की कंपनी ने मार दिया, मुझे यकीन नहीं हो रहा। उसकी बातों को सुनकर लक उससे पूछता है कि क्या मुझे तुम बता सकती हो कि मैं कहाँ हूँ और मैं यहाँ कर क्या रहा हूँ। वो लड़की बताती है कि तुम मर चुके हो, अब तुम्हारे पास सिर्फ दो ऑप्शन है, या फिर तो तुम अर्थ में एक बार फिर से जन्म लो, लेकिन एक छोटे बच्चे की बॉडी से तुम्हें अपनी पुरानी लाइफ के बारे में कुछ भी याद नहीं रहेगा कि तुम एक एसोसिएशन थे। दूसरा ऑप्शन ये है कि तुम एक दूसरी दुनिया में पैदा हो जहाँ मैजिक हो, वहाँ तुम्हारे पास तुम्हारी इस लाइफ की मेमोरीज भी होगी, यानी कि तुम और तुम्हारा ये टैलेंट दूसरी दुनिया में जा सकता है, बस उसके लिए तुम्हें रीइंकार्नेट होना होगा। लक उससे कहता है कि मुझे रीइंकार्नेट का कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया, मैं इन सारी बातों पे यकीन नहीं करता हूँ, क्योंकि मैंने सुना है कि मरने के बाद इंसान वापस से जन्म नहीं लेता, या फिर तो वो नर्क में चले जाता है या फिर स्वर्ग में। वो लड़की उससे कहती है कि तुमने बिल्कुल सही सुना है, वैसे तुम्हारे कर्म इतने भी ज्यादा बुरे नहीं थे कि तुम्हें मैं नर्क में भेज दूं। तुम ऐसा समझ लो कि तुम दोनों में से किसी भी जगह जाने के लायक नहीं हो, इसलिए तुम्हें वापस से दुनिया में जन्म लेना होगा। लक कहता है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कुछ गड़बड़ है, तुम मुझे दूसरी दुनिया में क्यों भेजना चाहते हो, क्या कोई मकसद है? क्योंकि आज से पहले मैंने कभी नहीं सुना कि कोई भी आदमी अपनी पिछली लाइफ की यादों को लेकर नई जिंदगी शुरू करता है। उसकी बातों को सुनकर वो लड़की कहती है कि वाकई में तुम बहुत ज्यादा चालाक हो, तो ठीक है, तुम्हें उस दुनिया में रीइंकार्नेट होने के बाद हीरो को मारना होगा, बस तुम्हारा मिशन इतना ही है। उम्मीद है कि ये काम तुम कर तो पाओगे। एनीवेज।
तुम्हारा डिसीजन क्या है, तुम कहाँ जाना चाहते हो? लक्ट उससे कहता है कि ठीक है, मैं दूसरी दुनिया में रिइंकार्नेट होने के लिए तैयार हूँ। जिस पर वो गॉडेस कहती है कि ठीक है फिर। इसके बाद वो उसके माथे पर टच करती है और उसे उस दुनिया के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन उसके दिमाग में डालने लगती है, वहाँ की लैंग्वेज से लेकर वहाँ के तौर तरीके। लक्ट उससे कहता है कि एक और सवाल, तुम हीरो को क्यों मारना चाहते हो? तो वो लड़की कहती है कि हीरो का जो रोल जिस बंदे को मिला हुआ है वो वाकई में बहुत ज्यादा पावरफुल है। उस वर्ल्ड में वो डीमन किंग को तो हरा देगा, लेकिन उसके बाद वो तबाही मचा सकता है पूरी दुनिया में। इसलिए मैं चाहती हूँ कि जैसे वो डीमन किंग को मार दे उसके बाद तुम उसे भी मार देना। लक्ट उसके इस मिशन के लिए तैयार हो जाता है और उस जगह से चले जाता है। लक्ट की आंखें खुलती है, वो अपने आप को एक छोटे बच्चे की बॉडी में पाता है। उसे अपने पेरेंट्स के बारे में मालूम पड़ता है कि वो नोबल्स है, यानी कि अच्छे खानदान के लोग, लेकिन असल में वो पीठ पीछे एसोसिएशन भी है, यानी कि ये फैमिली इतनी भी ज्यादा बुरी नहीं है उसके लिए ट्रेनिंग लेने के लिए। अब हम देखते हैं कि समय के साथ साथ लक बड़ा हो चुका था और वो अपनी इस ट्रेनिंग में माहिर भी हो चुका था। हम उससे देखते हैं कि उसकी स्किल्स कितनी ज्यादा बढ़ चुकी है। वो एक ही बार में खरगोश का शिकार कर देता है उसकी आंख में तीर मारकर, और फिर उसी खरगोश को घर में भी ले आता है, जिसे देखकर उसकी मॉम काफी ज्यादा खुश होती है। वो लक को ऐसे ट्रीट करती है जैसे कि अभी भी वो बहुत छोटा बच्चा हो, लेकिन उसके फादर उसकी मॉम से काफी ज्यादा अलग है, वो स्ट्रिक्ट है। उसकी मॉम काफी ज्यादा खुश होती है कि वो रैबिट को लेकर आया है, इसलिए वो अपने बेटे से कहती है कि मैं तुम्हारे लिए इसे बना देती हूँ, लेकिन लक उससे कहता है कि वो खुद से बनाना चाहता है। और अपने बेटे की ऐसी कुकिंग स्किल देखकर उसकी मॉम भी बहुत ज्यादा हैरान होती है। वो लोग साथ में मिलकर खाना खाते हैं। खाना खत्म होने के बाद लक के डैड लक से कहते हैं कि अगर तुम्हारा हो गया हो तो तुम बेसमेंट में चलो मेरे साथ। लक तैयार हो जाता है क्योंकि उस जगह में ट्रेनिंग होती थी। वह लक जब उस बेसमेंट में पहुंच जाता है, उसके फादर उससे कहते हैं कि अपने सारे कपड़े उतारो। लक काफी ज्यादा हैरान होता है जैसे कि हम लोग हो रहे हैं। एनीवेज इसके बाद वो वही करने लगता है। यहाँ पर वो अपने फादर को जैकी चैन के पोजेस दिखाने लगता है उस जगह में। उसके फादर उसकी बॉडी को टच करते हैं और कहते हैं कि वाकई में उसका साइज बढ़ने लगा है बॉडी का। उसके फादर उससे कहते हैं कि ठीक है, तुम अब बड़े हो चुके हो, ये टाइम आ चुका है उस चीज को करने का जिसका हम सदियों से इंतजार कर रहे थे। यहाँ पर वो लक को अपने सर्जरी वाले टूल्स दिखाता है क्योंकि वो लक की आंखों का ऑपरेशन करने वाला था और ये सिर्फ उसी के साथ नहीं हो रहा है बल्कि सदियों से आते हुए उनकी फैमिली के साथ हो रहा है। इनसे उन लोगों की आंखें और भी ज्यादा तेज हो जाती है। लक तो सर्जरी के लिए तैयार हो जाता है। सर्जरी के खत्म हो जाने के बाद उसकी मॉम उसे एक छोटे बच्चे की तरह ट्रीट करने लगती है क्योंकि वो इस वक्त देख नहीं सकता था आंखों में पट्टी लगने की वजह से। कुछ देर बाद लक की आंखों में काफी तेज जलन होने लगती है और वो अपने फादर के पास जाता है। उसके फादर उसकी आंखों से वो पट्टी हटा देते हैं। जब लक पहली बार अपनी नई आंखों से देखता है तो वो काफी ज्यादा हैरान होता है क्योंकि वो पहले के अकॉर्डिंग और भी ज़्यादा साफ देख सकता था और काफ़ी दूर की चीज़ों को जूम करके भी देख सकता था। इस चीज़ से लक काफ़ी ज़्यादा खुश होता है, अपने डैड को thanks करने के लिए पीछे मुड़ता है। जैसे वो अपने डैड के तरफ देखता है तो वो एक और चीज़ नोटिस करता है कि वो इन आंखों की मदद से अपने डैड के अंदर के ऑरा को भी देख सकता है। यहाँ उसके फादर लक के तरफ देखते हैं और उससे कहते हैं कि बस तुम तैयार हो चुके हो मैजिक सीखने के लिए, इसलिए कल से ही तुम्हें मैजिक सिखाने के लिए एक नया ट्यूटर आएगा। लक काफी ज्यादा एक्साइटेड होने लगता है इस दुनिया में मैजिक सीखने के लिए। अगले दिन उसकी मॉम उसे लड़कियों के कपड़े पहनाकर तैयार कर देती है अपने राजा बेटे को उसके नए ट्यूटर से मिलने के लिए। जब वो ट्यूटर उनके घर के बाहर पहुंच जाती है तो असल में वो एक लड़की थी, उसका नाम डिया था। लक्ट उसे देखता ही रह जाता है क्योंकि वो काफी छोटी बच्ची थी। और यहाँ दूसरी तरफ डिया उसे देखती है और उन लोगों से कहती है कि मुझे तो लगा था कि ये बच्चा बड़ा होगा लेकिन ये तो छोटा है। जिसके जवाब में लक्ट कहता है कि कौन सा कि तुम ज्यादा बड़ी हो मुझसे, ऐसा लगता है कि तुम मुझसे भी छोटी हो। अब जिस पर वो लड़की उस जगह में उसे अपनी पावर्स दिखाने लगती है और कहने लगती है कि भले ही मेरा कद और एज कम होगी लेकिन मैं पावर्स में बहुत ज्यादा हूँ, मैं वर्ल्ड के फोर्थ नंबर पे आती हूँ मैजिशियन में से, और जैसे कि मैं तुम्हारी टीचर हूँ तो मैं तुम्हें सबसे ज्यादा पावरफुल मैजिशियन बना कर रहूंगी, भले ही इसके लिए मुझे तुम्हें दिन रात प्रैक्टिस क्यों ना करवाने पड़े। अब हम अगले दिन का सीन देखते हैं जहां वो दोनों के दोनों ही एक दूसरे को अपने आप से इंट्रोड्यूस कराने लगते हैं। अपनी ट्रेनिंग शुरू करने से पहले टिया उससे कहती है कि तुम्हें इतनी रिस्पेक्ट देने की जरूरत नहीं है, मैं उम्र में तुमसे सिर्फ तीन ही साल बड़ी हूँ। जिसके जवाब में लक कहता है कि इस बात का फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आज से तुम मेरी टीचर हो इसलिए तुम्हें उतनी ही रिस्पेक्ट दी जाएगी जितनी कि एक टीचर को दी जाती है। अब इसके बाद टिया उसके हाथ में क्रिस्टल उसे दे देती है जो कि फायर स्टोन था। वो उसे बताती कि इस क्रिस्टल की मदद से कोई भी आदमी अपने अंदर के माना को चेक कर सकता है। तुम्हारे अंदर जितना माना होगा उसी हिसाब से तुम अटैक बना सकते हो और वो अटैक उतना ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। अब जिस पर कि लक वही करने लगता है, वो अपनी बॉडी के माना को उसमें डालने लगता है, जिस पर कि टिया उसे कहती है कि थोड़ा और करना, मैं भी तो देखो तुम्हारी फुल स्ट्रेंथ कितनी है। अब जिस पर कि लक अपनी पूरी पावर्स को उसमें डालने लगता है, लेकिन थोड़ी देर बाद वो क्रिस्टल उस जगह में आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है क्योंकि वो लक के इतने माना को नहीं झेल पा रहा था, जिस पर कि वो फटने ही वाला था। उसे देखकर टिया उससे कहती है कि जल्द से जल्द इसे दूर फेंक दो, इससे पहले कि हम दोनों के दोनों मारे जाए। उसकी ऐसी बात को सुनकर लक्ट अपनी पूरी पावर के साथ उस क्रिस्टल को आसमान की तरफ फेंक देता है और थोड़े दूर जाने पर ही वो क्रिस्टल काफी तेज से ब्लास्ट हो जाता है। उसकी आवाज इतनी तेज थी कि उसके पेरेंट्स भी बाहर पहुंच जाते हैं और उन दोनों से कहते हैं कि क्या तुम दोनों के दोनों ठीक तो हो। टिया काफी ज्यादा डर चुकी थी। वो उसके पेरेंट्स से कहती है कि मुझे माफ करना कि मुझे लक की पावर के बारे में नहीं मालूम था, आज मेरी वजह से वो खतरे में चले जाता। तुम्हारा बेटा जैसा दिखता है वो रियलिटी में नहीं है, वो सबसे ज्यादा पावरफुल है। अपने बेटे की पावर्स के बारे में सुनकर उसके पेरेंट्स उसके ऊपर गुस्सा नहीं करते जो भी थोड़ी देर पहले हुआ है, इवन कि उसकी तारीफ करते हैं और साथ ही साथ अपने बेटे की भी। इसके बाद वो उन दोनों को ट्रेनिंग के लिए छोड़कर वापस अंदर चले जाते हैं। यहाँ बाहर लक काफी ज्यादा इम्प्रेस होता है उस क्रिस्टल को देखकर, क्योंकि वो सोच रहा होता है कि इसकी मदद से मैं एक वेपन बना सकता हूँ जिससे कि पावर्स डालने के बाद वो काफी बड़ा ब्लास्ट कर सके। इसलिए वो डिया से पूछता है कि आखिर वो ये क्रिस्टल कहाँ से खरीद के लाए। डिया बताती है कि ये कोई नॉर्मल क्रिस्टल नहीं है, इसे दुकान में नहीं खरीदा जा सकता, इसे खरीदने के लिए बहुत ज्यादा रूल्स होते हैं। अब उसी रात जब लक सो रहा होता है उसके रूम में डिया भी आ जाती है और वो उससे कहती है कि आज रात मैं तुम्हारे रूम में रुकने वाली हूँ, वेल तुम मुझे अपनी स्टेप सिस्टर भी समझ सकते हो। अब जिस पे कि लक खुद ही उस जगह से चले जाता है। अगले दिन हम देखते हैं कि डिया उसे वापस एक क्रिस्टल देती है और उससे कहती है कि इस बार मैं तुम्हारी बॉडी के अंदर के एलिमेंट्स को चेक करने वाली हूँ, इसलिए तुम इसके अंदर ज्यादा पावर्स को मत डालना। वेल वो उस जगह में चेक करती है तो लक के अंदर फायर एलिमेंट मौजूद होता है, पर तभी भी वो एक और बार चेक करती है तो उसके अंदर वाटर एलिमेंट भी मौजूद होता है, जिसे देखकर वो काफी ज्यादा खुश होती है और लक को कॉन्ग्रेचुलेट करती है कि उसके पास दो दो एलिमेंट्स है और वाकई में तुम बहुत ही लकी बच्चे हो, ये चीज काफी ज्यादा रेयर है, कल से मैं तुम्हें इन दोनों एलिमेंट्स की पावर को यूज करना सिखा दूंगी। लक उससे पूछता है कि क्या तुम चेक करके बता सकते हो मेरी बॉडी के अंदर और कोई पावर है। उसकी बातों पर डिया हंसने लगती है और कहती है कि तो इम्पॉसिबल है, हिस्ट्री में आज तक किसी के पास दो से ज्यादा एलिमेंट्स तो हुए ही नहीं है। लेकिन लक के जिद करने पर जब डिया चेक करती है तो उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है, क्योंकि वाकई में उसके पास दो ही नहीं बल्कि चार एलिमेंट्स है, बचे हुए दो में से एक विंड और आखिरी अर्थ। डिया को यहाँ पर समझ आ जाता है कि लक कोई भी नॉर्मल बच्चा नहीं है, इसलिए इसे कम समझने की बेवकूफी करना भी बेकार है। यहाँ पर वो लक को उसका माना यूज करना भी सिखा देती है। वो यहाँ पर बताती है कि किसी भी मैजिक को यूज करने के लिए तुम्हें स्पेल्स को बोलना पड़ेगा। लक अपने दिमाग में स्पेल्स को देखता है लेकिन उसे समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखिर वो इन स्पेल्स को कैसे जोड़ेगा। तो वहाँ पर डिया उसे एक बेसिक स्पेल गाकर बताती है जिससे कि वो एक कॉपर के टुकड़े को बनाती है। जब वही चीज लक करता है तो वो उस चीज में फेल हो जाता है। उसका बनाया हुआ कॉपर का टुकड़ा बहुत ही ज्यादा कमजोर और खराब था, शायद इसलिए क्योंकि लक के अंदर चार चार एलिमेंट्स की पावर्स है और उन्हें संभाल पाना इतना भी ज्यादा आसान नहीं है। उसी रात हम लक को देखते हैं जिसने कि आज जितने भी स्पेल्स को सीखा था उन्हें किताब में लिख रहा होता है। अगले दिन डिया उसके पास आती है। लक उसे दिखाता है कि कितने मेहनत के बाद फाइनली उसने उस कॉपर के टुकड़े को अच्छी कंडीशन में निकालना सीख चुका है। डिया उसकी तारीफ करती है क्योंकि वो बहुत ही जल्दी प्रोग्रेस कर रहा है। यहाँ पर वो लक को उसकी किताब लाने के लिए कहता है। इसके बाद डिया उसमें एक स्पेल लिख देती है जिससे कि लक बड़ी आसानी से आयरन के टुकड़े को समन कर सकता था। लक वही करता है। यहाँ लक उस किताब को नोटिस करता है जहाँ पर डिया ने वो स्पेल लिखा था। वो ये देखता है कि जो उसने पिछला स्पेल दिखाया था वो भी डिट्टो सेम ही था, अंतर है तो सिर्फ उनके वेट में। लेकिन ये बात डिया के छोटे से दिमाग में नहीं घुस रही होती है, वो छोटी सी चीज को भी बहुत ज्यादा कंफ्यूसिव बना दे रही थी। लक्ट उस जगह में एक स्पेल लिखता है, वो आयरन का स्पेल था बट उसमें वो गोल्ड का वेट डाल देता है। इसके बाद वो डिया को कहता है ये स्पेल करने के लिए। डिया जब वही करती है उसके सर में काफी ज्यादा तेज दर्द होने लगता है अचानक से वेट में चेंज करने की वजह से। लक्ट उस काम को बड़ी आसानी से कर पा रहा था, शायद इसलिए क्योंकि उसके अंदर ज्यादा पावर्स थी। लेकिन थोड़ी देर बाद टिया भी उस चीज को बनाना सीख जाती है। अब इसके बाद वो दोनों की दोनों नदी के किनारे आते हैं, जहाँ लक अपनी उस एलिमेंट से एक राइफल बना देता है और यही चीज वो डिया को भी सिखाता है। लक्ट अपने मन में सोचता है कि इस राइफल की मदद से एटलीस्ट वो उस हीरो को खत्म तो कर ही सकता है, लेकिन तभी भी वो उस जगह में एक और वेपन तैयार करता है जो कि असल में एक कैनन था। वो कैनन छोटा नहीं था बल्कि एक बड़ी सी तोप थी। टिया काफी ज्यादा हैरान होती है, वो उससे पूछती है कि आखिर ये है क्या, तो लक्ट उसे उसके कान बंद करने के लिए कहता है क्योंकि अब बहुत बड़ा धमाका होने वाला था। वो नदी के किनारे वाले आइलैंड पर उस तोप को चला देता है अपनी पूरी पावर से, जिसका एक्सप्लोजन इतना ज्यादा बड़ा होता है उसकी आवाज भी बहुत ज्यादा तेज होती है। लेकिन लक्ट काफी ज्यादा हैरान था उस अटैक के डैमेज को लेकर, लेकिन उस अटैक की वजह से उसका कैनन टूट चुका था और अब उसको वापस से ठीक करने के लिए या फिर नए कैनन बनाने के लिए उसके पास इतना ज्यादा एलिमेंट भी नहीं था। तो वो सोचता है कि वो इस गन से ही काम चला लेगा। अब उसी रात हम यहाँ पर लक और डिया को देखते हैं जो कि रूम में होते हैं। डिया काफी ज्यादा इमोशनली हो रही होती है क्योंकि वो कल जाने वाली है। उसके पास लक को सिखाने के लिए अब कुछ भी नहीं है क्योंकि उसने ऑलरेडी लक को तीन महीने की ट्रेनिंग दे चुकी है। अब जिस पर कि लक उसे अपने इमोशन नहीं दिखाता, वो खड़े होकर अपने मैजिक को यूज करके अपने एलिमेंट से एक चाकू को बना देता है। वो चाकू कोई नॉर्मल चाकू नहीं था, वो जिस एलिमेंट से बना था वो सबसे ज्यादा पावरफुल था, यानी कि उसकी धार इतनी ज्यादा पैनी है कि वो किसी भी चीज को बड़ी आसानी से काट सकती है। डाया काफी ज्यादा खुश होती है, लेकिन वो उससे पूछती है कि आखिर ये एलिमेंट कौन सा था। लक्ट उसे बताता है कि ये एलिमेंट इस दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करता क्योंकि उसने ये आइबेरियम से बनाया है। वेल, दिया उसके इस छोटे से तोहफे के लिए काफी ज्यादा खुश होती है। वेल, इसके बाद वो लक्ट के लिए अपनी यादगारी छोड़कर जाती है, यानी कि अपने गले से एक पेंडेंट निकाल देती है जो कि दिखने में भी काफी ज्यादा खूबसूरत था। इसके बाद वो दोनों के दोनों इस जगह में पिंकी प्रॉमिस करते हैं कि वो वापस से एक दूसरे से जरूर मिलेंगे, चाहे बड़े होके मिले या फिर कभी भी। अगले दिन हम देखते हैं कि डिया अपने किंगडम में वापस जाने के लिए तैयार हो जाती है। वो लक्ट की फैमिली को और लक्ट को बहुत ज्यादा thanks करते कितने दिनों से उन्होंने उसकी अच्छे से देखरेख करी। वो अपनी गाड़ी में बैठ जाती है और उन लोगों से कहती है कि वो जरूर आएगी अगर उसे फ्यूचर में टाइम मिलेगा।
इसके बाद वो उस जगह से चले जाती है। उसके जाने के बाद लक्ट के फादर उसकी तरफ देखते हैं और अपने बेटे से कहते हैं कि तुम्हारी बॉडी से काफी तेज माना आ रहा है, मुझे लगता है कि तुम तैयार हो दूसरा कदम उठाने के लिए, यानी कि तुम्हें अब एसोसिएशन बनना ही होगा। और इसके बाद वो अपने बेटे को एक प्रिजन में लेकर आ जाता है। वो लक्ट को समझाता है कि ये तुम्हारे लिए एक ट्रेनिंग है, यहाँ तुम अपने इमोशंस को कंट्रोल करना सीखोगे। लक्ट अपने फादर से कहता है कि आप मुझे एसोसिएशन बनाना चाहते हैं, यानी कि मैं लोगों को मारूं बड़े होकर और अपनी जिंदगी को ना जियो। जिस पर उसके फादर कहते हैं कि मैंने ऐसा कब कहा, तुम्हें एसोसिएशन बनना है लेकिन सिर्फ उन लोगों को मारना है जो कि बुरे हैं। उसकी बातों पर लक्ट एग्री हो जाता है। इसके बाद उसके फादर उसे एक लड़की के पास ले आते हैं जो कि असल में एक क्रिमिनल थी। उसने एक अच्छी खासी फैमिली को जिंदा मार दिया था और इतना ही नहीं, इसके बाद उनके घर को जला दिया था। वो लड़की उस जगह में काफी ज्यादा रो रही होती है क्योंकि वो बहुत ज्यादा दर्द में थी। वो लक्ट और उसके फादर से कहती है कि प्लीज मुझे इस जगह से जाने दो, उस दिन जो भी हुआ था वो सिर्फ एक गलत फहमी थी, मेरे को बस भूख लगी थी और ये सब कुछ सिर्फ मैंने खाने के लिए करा। लक्ट आगे बढ़ता है। उस लड़की को लगता है कि शायद वो उसकी मदद करेगा, लेकिन लक्ट अपना चाकू निकालकर उसका हाथ काट देता है, जिस पर कि वो लड़की दर्द में और भी तेज तेज चिल्लाने लगती है। लेकिन लक्ट उसके गले में नाइफ फेंक कर उसकी आवाज़ को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर देता है। हम देखते हैं कि इस इंसिडेंट के बाद लगभग तीन साल गुजर जाते हैं और लक्ट अब बड़ा हो चुका था, यानी कि लगभग दस साल का। वो अपने फादर और मदर के साथ मार्केट में घूम रहा होता है, जहां उसके पेरेंट्स विंटर का सामान खरीदने के लिए आए होते हैं। वो लोग अपने काम में बिजी हो जाते हैं। दूसरी तरफ लक्ट उस जगह में अपनी आंखों से एक ऐसे बंदे को ढूंढने लगता है जिसके अंदर माना हो, लेकिन पूरी मार्केट में उसे एक भी बंदा ऐसा नहीं मिलता जिसके अंदर थोड़ा सा भी माना हो। वो उस जगह में अपना एक साथी ढूंढना चाहता था जिसकी मदद से वो हीरो के पास पहुंच पाए और उसे खत्म कर पाए, लेकिन ये काम झाड़ी से एक सुई ढूंढने जितना था। वेल, अगले दिन वो अपनी हंटिंग के लिए निकल पड़ता है जंगल की तरफ, जहां उसे वुल्फ्स की आवाज आ रही होती है, लेकिन कहाँ से आ रही होती है उसे मालूम नहीं पड़ रहा होता है, इसलिए वो जमीन में कान लगाता है और जो आवाज जहाँ से आ रही थी उसी तरफ भागने लगता है। वो उस जगह में पहुंच जाता है जहाँ पर काफी ज्यादा वुल्फ्स मौजूद थे। असल में उन्होंने एक छोटी सी लड़की को घेरा होता है और वो उसे खाने वाले थे। तभी उनमें से एक वुल्फ उस बच्चे के ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन सही टाइमिंग में हम देखते हैं कि लक्ट अपने एरो से उसे शूट करके मार देता है। इसके बाद वो उस लड़की के सामने उतर जाता है और उसे अपने सारे वेपन्स दे देता है, ये कहते हुए कि वो इस वुल्फ को हाथों से ही लिपटाना चाहता है। इसके बाद जैसे ही वो वुल्फ उसके ऊपर अटैक करते हैं, लक्ट अपने पास से नाइफ निकालकर उन सारे वुल्फ्स को मारने लगता है। तभी उसी वक्त एक वुल्फ उस लड़की के ऊपर भी अटैक कर देता है, लेकिन लक उसे भी बचा लेता है। लेकिन तभी उसी वक्त दो वुल्फ साथ में आकर उसके ऊपर अटैक कर देते हैं, उसके हाथों को पकड़ लेते हैं अपने जबड़े से। लेकिन अच्छी बात तो ये थी कि लक ने मेटल का आर्मर पहना हुआ था, इसलिए उसे ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। वो उन दोनों वुल्फ्स को ज़मीन में पटक कर खत्म कर देता है। इसके बाद जब उसने लगभग सारे वुल्फ्स को मार चुका था, वो उस लड़की के पास आता है। वो उससे पूछता है कि तुम अकेले इस जंगल में क्या कर रहे हो? लेकिन वो लड़की उस जगह में रोने लगती है। वो काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी। वो लक्त को बताती है कि वो रास्ता भटक चुकी है। और रही बात उसके पेरेंट्स की तो उसके पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा गरीब है, इसलिए उन्होंने उसे घर से धक्के मार के बाहर निकाल दिया। लेकिन उसके बाद मुझे एक बंदे ने बताया कि टोआफा रीजन में काफ़ी अमीर अमीर लोग रहते हैं। अगर मैं वहाँ चले गई तो मेरी ज़िंदगी थोड़ी बहुत सही हो सकती है, अगर मैं उनके अंदर थोड़ा बहुत काम भी कर लूँ तो। टोआफा रीजन और कोई नहीं था, बल्कि वही है जहाँ पर लक की फैमिली रहती है और उनका राज है। वो लड़की उसी जगह में जाना चाहती थी, लेकिन एट the end वो इस जंगल में भटक गई। अब उसकी ऐसी बात को सुनकर लक उस जगह में उस लड़की को अपनी जैकेट दे देता है और उसके लिए खाना पकाने लगता है। यहाँ पर खाना बन जाने के बाद वो उस लड़की को देखता है और उससे कहता है कि ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है, इसलिए आराम से खाना। वहाँ वो लड़की अपने आप को लक्त से इंट्रोड्यूस कराती है, ये कहते हुए कि मेरा नाम टाट होता है। वो लड़की खाना खाते हुए लक्त का शुक्रिया अदा करती है। लक्त उस जगह में अपने आप को भी इस लड़की से इंट्रोड्यूस कराता है, ये कहते हुए कि जिस रीजन में जाना चाहती हूँ मैं वहाँ के राजा का बेटा हूँ। वो लड़की काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और हैरान भी कि जिस बंदे ने उसे बचाया वो उस किंगडम के राजा का बेटा है। ये तो वाकई में काफी बड़ा कोइंसिडेंस हो गया। लक अपने मन में सोचता है कि खुश तो मुझे होना चाहिए कि मुझे तुम जैसी लड़की मिली, यानी कि जिस बंदे की मैं तब से तलाश कर रहा था अपना असिस्टेंट बनाने के लिए, अब मुझे नहीं करनी होगी, क्योंकि वो टार्च को अपना असिस्टेंट बनाना चाहता था। वो उसे अपने घर में आने के लिए कहता है, जिसपे कि वो लड़की काफी ज्यादा हैरान होती है और डर जाती है। लेकिन लक उससे कहता है कि मैं तुम्हें अपने घर में इसलिए ले जाना चाहता हूँ क्योंकि वहाँ पर मेरी बहुत अच्छी फैमिली है और तुम्हें वहाँ पर खाने से लेकर सब कुछ दिया जाएगा, बट इसके लिए तुम्हें मेरे ऑर्डर्स को फॉलो करना होगा। मैं तुम्हें जो करने के लिए कहूँगा तुम्हें वही करना होगा, यानी कि तुम्हें मेरे साथ मिशंस को अंजाम देना होगा, जैसे कि लोगों को मारना। वो लड़की पहले तो काफी ज्यादा हैरान होती है। लक उससे चूज करने के लिए कहता है कि उसे कैसे जिंदगी जीनी है, लोगों को मारकर अपना पेट भरना या फिर इसी जगह में पड़े रहना। अब जिस पर कि वो लड़की तैयार हो जाती है क्योंकि उसके पास अब खोने के लिए कुछ भी नहीं है इस दुनिया में। अब इस इंसिडेंट को हम देखते हैं कि लगभग दो साल से भी ज्यादा बीत जाते हैं और अब वो दोनों के दोनों ही काफी ज्यादा बड़े हो चुके थे। टार्च उस जगह में पहले से भी बहुत ज्यादा खूबसूरत हो चुकी थी, लेकिन यहाँ हमें वो रात बताई जाती है जब लक पहली बार टार्च को अपने घर लेकर गया था। उसकी फैमिली यानी कि उसके फादर उससे कहते हैं कि हम इस लड़की को रख तो लेंगे, लेकिन तुम्हें दो शर्त माननी होगी। पहली, तुम इसे ट्रेनिंग दोगे अपने अंडर, और दूसरी, अगर इसने फ्यूचर में कभी भी हमें धोखा देने की कोशिश करी तो इसके जिम्मेदार तुम होंगे। लक एग्री हो जाता है। अब अगले दिन से उसकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है, यानी कि टार्च की। हम देखते हैं कि टार्च अपनी प्रोग्रेस को बहुत तेजी से करने लगती है, लेकिन जिस वेपन को हैंडल करने में वो सबसे ज्यादा माहिर थी वो असल में एक स्पेयर था। लेकिन एसोसिएशन का स्पेयर यूज करना बिल्कुल भी सही नहीं है क्योंकि उस वेपन को छुपाया नहीं जा सकता। इसलिए टार्च अब उसे दूसरा वेपन देने की सोचता है। रात के टाइम पर जब वो उसे चैम्बर में ले आता है प्रैक्टिस के लिए, तो वो टार्च को नाइफ देता है यूज़ करने के लिए, लेकिन टार्च नाइफ यूज़ करने में इतनी ज़्यादा माहिर नहीं थी, इसलिए वो हर बार फेल हो जा रही थी। लेकिन वो उस जगह में लक्ट से माफ़ी मांगती है और कहती कि मैं नाइफ को यूज़ नहीं कर सकती हूँ। तभी उसी वक्त लक्ट अपने पास से एक स्पेयर निकालता है, जिसे कि फोल्ड भी किया जा सकता है बड़ी आसानी से, और उसे पाकर टार्च काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और उसके साथ प्रैक्टिस करने लगती है और वो बड़ी आसानी से अपने सारे टेस्ट को पास कर लेती है। लक्ट ने जितना सोचा था उससे भी ज़्यादा, इसलिए वो खुश होता है। उनकी ट्रेनिंग को लगभग दो साल बीत चुके थे। हम देखते हैं कि अब एक दिन जब वो शाम के टाइम पर मार्केट में जाते हैं तो मार्केट के लोग लक्ट को बड़े अच्छे से ट्रीट करते हैं, इवन की बहुत सारी चीज़ें भी उन्हें देते हैं। घर लौटने के बाद लक्ट अपने रूम में जाता है, जहाँ पर कि हम उसके बैग के अंदर बहुत सारा फार स्टोन्स को देखते हैं, यानी कि वही स्टोन्स जो कि टिया ने लक्ट को उसका माना चेक करने के लिए दिया था। टिया ने उससे कहा था कि हम इन्हें बड़ी आसानी से नहीं पा सकते, लेकिन इस वक्त लक्ट के पास ये स्टोन्स काफी जाता है। वो उस स्टोन्स में अपने माना को भरने लगता है और हमें बताता है कि उसके पास इतने सारे स्टोन्स इसलिए हैं क्योंकि उसने इन्हें उगाने का मेथड सीख चुका है और वो अब इन स्टोन्स को हीरो के अगेंस्ट यूज करने जाएगा। तभी उसी वक्त उसके रूम में टार्च आ जाती है। वो उसे बताती है कि तुम्हारे फादर तुम्हें बुला रहे हैं। अब जब लक्ट अपने फादर से मिलने के लिए जाता है अकेले, तो उसके फादर उससे कहते हैं कि टार्च की ट्रेनिंग कैसे चल रही है, क्या तुम्हें वाकई में यकीन है कि वो लड़की भरोसे करने लायक है? कहीं ऐसा तो नहीं कि उसे किसी स्पाई ऑर्गेनाइजेशन से भेजा हो हमारी फैमिली के ऊपर नजर रखने के लिए और हमारे यहाँ के सीक्रेट जानकारी को हासिल करने के लिए। लक्ट कहता है कि ठीक है। तो टार्च अपनी प्रोग्रेस में काफी ज्यादा तेज है, वो सबसे ज्यादा पावरफुल है, जितना कि हमारी फैमिली के सारे मेंबर्स रह चुके हैं। और रही बात उसके ऊपर यकीन करने की, तो मैं उसे लगभग दो साल से जानता हूँ। मैंने आज तक कभी भी ऐसा महसूस नहीं करा कि वो स्पाई है या फिर एसोसिएशन, इवन कि मैंने उसे ट्रेनिंग दी है फाइट करने के लिए। तो उसके फादर कहते हैं कि ठीक है, तुम इस जिम्मेदारी को लेने के लिए तैयार हो तो मैं कुछ भी नहीं कह सकता, लेकिन अब मुझे लगता है कि अब तुम्हारा फाइनल टेस्ट देने का टाइम आ चुका है। कल उसका टेस्ट है और सबसे पहले उसे उसके फादर के साथ ही हैंड टू हैंड फाइट करनी होगी, जिस पर कि लक तैयार हो जाता है फाइट करने के लिए। वो दोनों के दोनों रात के टाइम पर जंगल की तरफ जाते हैं। लक अपने मन में सोचता है कि अपने ओपोनेंट को कभी भी कमजोर नहीं समझना चाहिए, अब भले वो मेरे फादर भी क्यों ना हो। माना कि मैं पिछले लाइफ में एसोसिएशन था, लेकिन तभी भी मेरे फादर मुझसे काफी ज्यादा पावरफुल है। अब इसके बाद उन दोनों के बीच में मुकाबला शुरू होता है। लक के फादर उसके ऊपर अंधेरे से अटैक कर रहे होते हैं, जिस पर कि लक सारे अटैक्स को डॉज कर लेता है। इसके बाद वो अपने फादर की लोकेशन को ढूंढने लगता है और आखिरी में ढूंढ भी लेता है। वो अपने फादर के सारे अटैक्स को डॉज करते हुए अपने फादर की तरफ नाइफ फेंकता है, लेकिन उसके फादर बड़ी आसानी से उसकी नाइफ को पकड़ लेते हैं। और इसी के साथ इसका पार्ट वन एंड होता है। तब तक के लिए बाय बाय।